सास्षिकाल दोस्तों मैं हां तो अपना गुर्विंदर सिंग तुसी देख रहे हो बाजवा एंड संदू व्लोक्स आजदा व्लोक्स बहुत इंपॉर्टेंट है खास करके उनना बच्चियां वास्ते जिन्ना दे भी फाइल कैनेडा लगण वाली है जिन्ना ने भी हाले अम अपने रिजल्ट दा इंतजार कर रहे हैं उनना वास्ते भी आजदी वीडियो खास होन वाली है आजदी वीडियो दे वेच में टॉपिक जेड़ा है वो सेंट्रीक है तो हाड़िगा मार्कशीट्स नू लेके तो हाड़े एकेडमिक्स नू लेके ते खास करके जो तो हाड़े एकेडमिक्स नू लेके उनना ते अजदा फोकस होन वाला है तो जो भी कैनेडा लेई अपलाई कार रहे हैं स्टूडेंट या जिनना ने अपलाई किता या जड़े करन वाले ने उनना वास्ते बहुत इंपोर्टेंट वीडियो है जेकर पहली बार चनल देख रह है कि सही ते अथेंटिक ते को रेट जानकारी तो हाड़े तक पहुंचाई जावे होन बहुत सारे बच्चेयां दे डाउड सुन देने कि दस्वी वेच मार्कशीट वेच नंबर काट आ है की ओ मार्कशीट लगाईए या हटा देए कई वार एह हुंदा है कि प्लस टू द या फिर लोग एकेडमिक दा कोई प्रॉपर सलूशन जेकर तो हनू दे रहा है वो भी नहीं हैगा सिर्फ आपा लोग एकेडमिक नू जस्टिफाई कर सकते हैं उस तो लावा हूर कुछ नहीं किता जा सकता हां जेकर आपा दोबारा डिगरी कर लेने हैं दोबारा डिपलो कर ली ते दसमी दुबारा कर रहे हो एस सार्गा चीजा किसे तरिक्के दा लॉजिक नहीं बंदा जो वीजा ओफिसर नूँ कन्वेंस कर सके कि वीजा तो हनू प्रोवाइड कर दे तो हून मैं कई एजेंट्स ते वीडियो वेखे कहिंगा ने बकायदा तोर ते आके खोद स्क्रीन दे उत्ते दास रहने कि जी जे दसमी दे वेज तो हड़े नंबर काटने ते तुसी उमाकशीटी गोल कर दो नहीं एक कोई सेलूशन नहीं है गल्त पासे नूँ तुसी नहीं जाना हैगा मैं तो हनू बकायदा तोर दे उत्ते प्रूफ दिखा रहे हैं सक्रीन ते देखो कि माकशीट्स मिसिंग दा है कि तो हाड़े डॉकमेंट मिसिंग ने केपस नो उड़ दे वेच एर रीजन दिता हुया है रिफ्यूजल लेटर दे वेच एर रीजन जेड़ा है एकस्प्लेइन किता गया है जे रिफ्यूजल लेटर दे वेच उनना एकस्प्लेइन क इता है इस चीज नूँ एदा मतलब है कि उतो हड़े एकेडमिक जेकर तुसी कोई माक्षीट नहीं लगा रहे ता प्रॉबलम है गी है एक स्टूडेंट दी में नूँ कॉल आई सी गी जिनने दस्वीं दा सर्टिफिकेट नहीं लगाया सी इस करके नहीं सी लगाया क्योंकि उदे माक्स 46 सी गे एक सब्जक्ट देवेज 46 माक होंजदा करके उनने केजन तो फाइल लगवाई उसने क्या कि तुसी माक्षीट ना लगाओ उस वजा नाल उदा रिफ्यूजल आया जदो उसने मेरे नाल केस पूरा डिसकस कीता तो जदो उनू चंगी तरा देख्या उन उन जी दा दसमीदा उसने सरटिफिकेट ही नहीं हैगा प्लस तू दा खाली सरटिफिकेट है पासपोर्ट है उस तो बात उन रिफाइल लगा देती यार की लोजिक है हाना फिर उदा करके जदो रिफ्यूजल हूंदा है तो बच्चा मेरे नाल जदो डिसकस करदा है ते उने यह चीज मेरे अगे नहीं दसी फिर जदो मैं अगा रफ्यूजल लेटर पड़ेया उन्हें सज़ेस्ट किता कि तुसी केप्स नोट अपलाई करो कि तो अगेप्स नोट अपलाई किते केप्स नोट दे वेचवी ओदे एकेडमिक नू लहके सवाल सिगा कि तो हाड़िय जड़ियां मार्कशीट्स ने हैं जड़े तो अड़े डॉकुमेंट्स ने वो पूरे नहीं है कि जिस दी वज़ा नाल असी तो हानू रिफ्यूज कर रहे हैं सो उस्तों बाद उसने टैंथ दा सर्टेफिकेट लगाया प्लस टू लगाया उस्तों बाद फाइल लगाई रिजल्ट हाले उस दा पैंडिंग है हाले रिजल्ट डिक्लियर नहीं होया जन्वरी इंटेक ली बच्चे दी फाइल लगी होई है अगर देखो जेकर ते तो हड़ा कोई एक्सपीरियंस है जेकर तो हड़ा कोई हो रहे हो गलवक्री है जड़े बोड़ दे एक्जाम ने दस्मी दे प्लस टू दे तुसी उन्हान नो गोल नहीं कर सकते जे तुसी उन्हान नो गोल कार रहे होता तो हड़ा रिस्क है एकल समझो दुबारा तुसी री थिंक करो इस चीज नो जेन्ना मी बच्चा ने फाइल इस तरह लगाई है कि उन्हान ने दस्मी दी माक्षीट गोल किती है तब बेलको ले नहीं करना हैगा प्लस टू दे विच नंबर काट है कोशिश करो जिनना के तुसी डिफेंड कार सकते हो पहली गाल जे एकेडमिक तो आड़े लो है ते मैं सजेस्ट करांगा कि किसे होर कंट्री तुसी देख लो हाँ फाइल टू फाइल वैरी कारदा है बाकी जड़े मेन सब्जक्ट जी द कंप्यूटर दा को सजेस्ट कर दिने बच्चे नो कि जी कंप्यूटर लेलो यार कंप्यूटर दे वेच वी ओननानों उथे प्रोग्रामिंग सिखाई जानी है उथे बाइनरी दे बारे गलबात हुंदी है उथे होर बहुत कोछ हुंदा जड़े कंप्यूटर परन वाले मेरे नानों वद्ध नॉलेज होएगा उथे वीच मैथमेटिक्स रिक्वाइरमेंट हुंदा है फिर तुसे के मेरे नानों सिखेस्ट कर सकते हो कंप्यूटर दा कोर्स लेलो ते को साफ जी गाले है आपा यहनू लौजिक टांग ना सोचिए कि जड़े भी सब्जेक्ट त तुसी दे ओसनार रिलिमसी बनो नी बनो नी है जे नहीं बनो दे तो अड़ा रिजेक्शन है पर जड़े मेन सब्जेक्ट है जी दे नाल तो हड़ा जड़ी प्रीवेस स्टेडी नाल जड़ी तो अड़ी अपकमिंग स्टेडी है जड़ी तुसी कैनड़ा वेच करना वास उस course दी involvement नहीं हैगी तो हाड़े upcoming जड़ा तुसी course ले आए तब उसी जा सकते हो तो इस चीज़ दा बहुत ज़रूरी है त्यार रखना ते खास करके ए चीज़ बहुत clear में दास रहे हैं इस चीज़ फाइल टू फाइल वैरी कर दिगाने तो हाड़ी फाइल ते डिपेंड करदा क्यों फाइल के में दी है दुजी गाल जे तो हाड़े एदे विच कोई कमी हैगी है तुसी उन्हों SOP स्टेट्मेंट आप परपस लिचे बकाइदा तरह ते डिफेंड करो सिर्फ एदा एक की तरीका है कि उन्हों justify किता जावे, defend किता जावे ओस तो लामा जेकर कोई कवे कि academic दा कोई permanent solution हैगा है ता उन नहीं हैगा जेकर आपा promotional गल करनी है, खोश करन वास्ते सब नों गल करनी है कि जड़े low academic वाले है, खोश हो जानगे नहीं जेड़ी accurate information है, ओदी गल कर रहे हैं, low academic ते की वीजे ओंदे या नहीं एवी एक सवाल हुंदा बच्चे अंदा यह मैं इस ते पहला मी वीडियो बनाई है, यह मैं इस करके justify कर रहे हैं, यह वीडियो इस करके बनाई क्योंकि मैं देख रहे हैं, कोछ एजेंट साफ तोरते ओन स्क्रीन कैन लग पे कि तुसी दस्वीदी माक्षीटी गोल कर दो ता मैंनों एजे लगा कि बच्चे की ते गलत पासे ना डाईवार्ट होन, कोशिश मेरी हुंदी है कि जेकर, कोशिश यही हुंदी है कि जेकर, स्व बच्चा सानू देख रहे हैं, और चो दो बच्चे भी, साड़े कैन दा हिसाबनारियां कह सागते कि मैं नहीं कहें दा मेरे कहनते चलो कोई रब थोड़ी है थे तुसी कोई भी इन्फॉर्मेशन है उन्हों क्रॉस चेक करो जेकर तो अनू लगदा है सही है लॉजिक लगदा हो देना ठीक है नहीं लगदा कोई गल नहीं है गी बट हाँ मैंनों हुंदा कि कोई बच्चे ने सा एक चान ना होए देखो जे तुसी माक Stev research dave with no लिए उनों दिखा रहे उन्हों दिखात। diferente माक कर रहे है वर तुसी माक Chuted twentês दंट से कणेडा कर रहे ہं और तो इसी समझन दे लोड है यार लॉजिक तरी के नाल चलना है, बिना लॉजिक बैठके स्क्रीन ते कोई भी गल कर दे नी, बिना प्रूफ दे गल कर दे नी, यह लॉजिक नहीं हैगा, तो कंसंट्रेट हो, आपनी फाइल ते खोद मेहनत करना सिखो, एजेंड नूँ फॉलो करो, चंगियां गल ना फॉलो करो, जे वो तोहड़ी किसे गल नूँ बाइपास कर रहा है, तोहड़ी किसे डॉकुमेंट नूँ बाइपास कर रहा है, उन्हों एलेट करो, कि नहीं प्रजेक्शन नहीं आवेगा, तो उम्मीद कर दा व्लोग पसंद आया होएगा, जेकर फिर भी किसे तरह दी कन्फ्यूजन है, प्रोफाइल नूँ लाएके तोहड़ी एए, सोपी विच कोई हल्प चाही दी है, केपस नोट नूँ लाएके कोई डाउट है, कोई हल्प च असरिकार